हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Nitin, welcome to my channel. जी हाँ, आपने ठीक पढ़ा है, डिक्रीज योर Bench Press, क्योंकि आज हम इस वीडियो में जो आपको तरीका दिखाने जा रहे हैं उसमें आप हैवी वेट से एक्सरसाइज नहीं कर पाएंगे। एक हल्के वेट से Bench Press को बहुत इफेक्टिव कैसे बनाया जाता है ये चीज़ दिखाऊंगा आज आपको वीडियो में। जो लोग ईगो लिफ्टिंग करना पसंद करते हैं ये वीडियो उन लोगों के लिए बिल्कुल नहीं है। आज जो मैं तरीका आपको दिखाने जा रहा हूँ इस वीडियो में, उस तरीके से आप बहुत ज़्यादा वेट नहीं उठा पाएंगे। Bench Press करेंगे और वो कितना इफेक्टिव होगा आपकी चेस्ट के लिए वो आपको पता चल जाएगा तीन या चार रेपिटेशन में ही। तो आइए आपको बताता हूँ कि कौन सा तरीका है जिसमें आप बहुत कम वेट और बहुत कम रेपिटेशंस के साथ अपनी चेस्ट को बहुत अच्छा कर लेंगे। Bench Press के इस तरीके में आप बहुत ज़्यादा वेट नहीं उठा पाएंगे, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है, इसलिए मैंने भी इसमें आप देख सकते हैं पीछे सिर्फ टेन टेन के जी के वेट लगाए हैं। और इस एक्सरसाइज को करते टाइम जो मैं तरीका आपको बताऊंगा उसको आप जब देख रहे होंगे मेरे को करते हुए या किसी भी और इंसान को करते हुए, आपको लगेगा नहीं कि उसने कुछ खास डिफरेंस कुछ किया है उस एक्सरसाइज में। बट जो आपको जो करने का तरीका है, अगर आप जब खुद उस चीज़ को करेंगे तो आपको फील होगा कि बहुत फ़र्क आ रहा है, चेस्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा लोड आएगा। तो आइए करते हैं वो एक्सरसाइज किस तरीके से करनी है। सिंपली आप जैसे बेंच पर लेटते हैं वैसे ही लेट जाएं। अब मेन काम क्या करना है, आपने जितनी ग्रिप लेते हैं normally उतनी ही लेना, यानी कि जब आपका हाथ एल पोजीशन में होगा जिस टाइम वो नीचे आएगा, इससे ज़्यादा वाइड ना लिया करें कभी भी, भले आप नॉर्मल Bench Press ही कर रहे हैं। तो इतनी विड्थ के हिसाब से मैंने इसको पकड़ लिया है, रॉड को उठा के। अब ये स्टार्टिंग पोजीशन है। अब करना क्या है, मेरे को इस रॉड को इस तरीके से प्रेस करना है अंदर की तरफ, जैसे मैं इसको दबाना चाह रहा हूं, यानी दोनों हाथों को करीब लेके आने की कोशिश कर रहा हूं। इस तरीके से दबाते हुए मेरे को रॉड को नीचे लेके आना है। हाथों को हिलाना नहीं है, हाथों की पोजीशनिंग वहीं पे रहेगी जहां है। बस आपने रॉड को इस तरीके से प्रेस करना है, अंदर की तरफ दबाते हुए नीचे लेके आना है यहाँ। अब उसके बाद होल्ड के बाद जब दोबारा ऊपर प्रेस करेंगे तो ऊपर की तरफ भी साथ में अंदर की तरफ दबाते हुए आपने रॉड को उठाना है। पहले या दूसरे रेपिटेशन से ही आपके हाथ कांपने शुरू हो जाएंगे और बहुत मुश्किल होगा इसमें अगर आप टेन रेपिटेशन भी कर पाए तो।
ये आपके मिड चेस्ट पे यानी कि सेंटर में बहुत ज़्यादा लोड डालेगा। देखने में आपको कोई ऐसा खास फर्क नहीं लग रहा होगा। नीचे लाते हुए भी अंदर की तरफ पुश करना है और ऊपर जाते टाइम भी अंदर की तरफ पुश करना है। इसमें मैं कोशिश कर रहा हूं रॉड को अंदर की तरफ पुश करने की, यानी कि सिर्फ ऊपर नहीं उठा रहा हूं, उसे मैं ऐसे करने की कोशिश कर रहा हूं जैसे कि हम हैमर में करते हैं, यानी कि जब डंबल लेके आप हैमर स्टाइल से करते हैं, क्लोज लेके आते हैं, बट इसमें आपने क्लोज लाना नहीं है, बट आपका जो प्रेशर लगेगा वो ऊपर जाते टाइम अंदर की तरफ जैसे आप दबा रहे हैं तो वो आपकी अपर चेस्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा आएगा।
देखिए, अगर आप Bench Press में इस तरीके से इम्प्रोवाइज करते हैं तो उससे आपकी chest muscle में तो बेनिफिट होगा ही, आपकी चेस्ट की मसल जो है वो नेक्स्ट लेवल जरूर जाएगी, और उसी के साथ साथ जिन लोगों के rounded shoulders हैं उन लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है। जी हाँ, जिन लोगों के rounded shoulders हैं आगे की ओर झुके हुए इस तरीके से, उन लोगों को अपना पोस्चर करेक्ट करने में बहुत हेल्प मिलेगी, क्योंकि जब आपकी चेस्ट की मसल्स वीक होती हैं तभी आपके शोल्डर्स आगे की तरफ आते हैं, और जब आपकी चेस्ट की मसल ठीक हो जाएंगी, स्ट्रांग हो जाएंगी, तो आपका पोस्चर ऑटोमेटिकली करेक्ट हो जाएगा। आई होप गाइज आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। बहुत सिंपल और बहुत इफेक्टिव टेक्निक थी ये जो मैंने आज आपको बताई है। इसको एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा, उसके बाद कमेंट करना ना भूलें। मेरे को कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये टेक्निक कैसी लगी, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो मेरे को कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, उसके अलावा SUBSCRIBE कर दीजिएगा मेरे चैनल को। जल्दी मिलता हूँ आपसे, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय, जय हिंद।